Good morning everyone. आज है 28 मई 2020 और 28 मई से करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टेटिक GK के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएंगे और प्रत्येक कंट्री और प्रत्येक स्टेट को मैप के थ्रू दिखाया जाएगा और कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट दिए जाएंगे प्रत्येक कंट्री और स्टेट के बारे में। तो अभी तक चैनल को पहली बार सब्सक्राइब, अभी तक वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सके डेली करंट अफेयर के। तो करंट अफेयर के साथ साथ आपकी स्टैटिक GK भी क्लियर हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। तो वीडियो को पूरा देखें, उसके बाद ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो डेली जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएन यूएन यानी United Nation military gender advocate of the year award 2019 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये सम्मानित किया जाएगा मेजर सुमन गवानी को। ऑप्शन ए करेक्ट है, यही है मेजर सुमन गवानी। और इन्हीं को ही United Nation military gender and advocate of the year award 2019 से सम्मानित किया जाएगा। ये भारतीय सेना के अधिकारी है मेजर सुमन गवानी। और इसके अलावा ये अवार्ड पहली बार किसी भारतीय शांति दूत को दिया जा रहा है। और ये मेजर सुमन कहाँ की हैं? तो ये उत्तराखंड की हैं मेजर सुमन गवानी। उसके अलावा टी प्रदीप को दिया गया था निक्कई एशियाई पुरस्कार, निक्कई एशिया पुरस्कार 2020 दिया गया था। ये ऑप्शन भी दे रखा है टी प्रदीप वाला, तो इसको दिया गया है निक्कई एशिया पुरस्कार। और उसके अलावा इवेंटर ऑफ द ईयर का पुरस्कार अभी कल परसों ही बताया था, इवेंटर ऑफ ईयर द ईयर का पुरस्कार दिया गया था अभी राजीव जोशी को, तो ये ध्यान रखना है। और इसके अलावा Vinay Badhwar, option D correct है। ऑप्शन डी का 2019 का अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड दिया गया था विनय बदवार को। तो राजीव जोशी को inventor of the year, Vinay Badhwar को 2019 का अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड और निक्कई एशिया पुरस्कार 2020 इन्हें मिला था टी प्रदीप को। और अब मेजर सुमन गवानी को UN military gender advocate of the year award 2019 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कॉलिंग एप्लीकेशन केचअप किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है फेसबुक ने। ऑप्शन बी करेक्ट है। तो अभी फेसबुक ने केचअप एप्लीकेशन, तो कॉलिंग की एप्लीकेशन ये केचअप, तो इसमें क्या होगा? तो इसमें एक साथ एक ही समय में आठ लोग कॉलिंग के लिए ऐड हो सकते हैं इसमें। तो इस, इसका उद्देश्य, इस एप्लीकेशन का उद्देश्य दोस्तों और परिवार के सदस्यों को कॉल के समय एक साथ जोड़ना है, यानी कि इसमें आठ लोग एक ग्रुप में एक ही साथ एक ही समय में ऐड हो सकते हैं, इसमें आठ लोग। तो इसका उद्देश्य दोस्तों और परिवार के सदस्यों को कॉल के समय एक साथ एक समय पर जोड़ना है। तो ये फेसबुक ने लॉन्च किए हैं, तो मैं फेसबुक ने लॉन्च किए हैं, तो फेसबुक के बारे में जानते हैं। फेसबुक की स्थापना हुई थी 2004 में। इसका हेडक्वार्टर है यूएस के कैलिफोर्निया में, कैलिफोर्निया में, और इसके सीईओ और साथ ही में संस्थापक भी यही है फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है प्रेम के नायर, यानी पी के नायर। तो इन्हीं को ये भी नाइजर में भारत के नए राजदूत यानी एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। अब इनको नाइजर में किया गया है, तो नाइजर को मैप में देखते हैं। ये रहा मैप में नाइजर, अफ्रीकन कंट्री है नाइजर। नाइजर की कैपिटल है नियामी, करेंसी है इको। पहले इसकी करेंसी थी पश्चिम अफ्रीकी सीएफए फ्रैंक, लेकिन इसे चेंज कर दिया है। अभी आठ अफ्रीकन कंट्री की करेंसी चेंज की गई थी वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक से, तो इसकी नई करेंसी ध्यान रखना है इको। और इसके प्रेसिडेंट है नाइजर के महमूदो इसापो। तो ध्यान रखना है इको इसकी नई करेंसी है नाइजर की। तो प्रेम के नैयर एम्बेसडर बने नाइजर में। उसके अलावा पीयूष श्रीवास्तव ये कहाँ पे बने थे? बहरीन में। और दीपक मित्तल बने थे कतर में भारत के राजदूत। उसके अलावा तरनजीत संधू बने थे अमेरिका में भारत के राजदूत अभी कुछ दिन पहले। उसके अलावा गोपाल बागले ये श्रीलंका में बने थे और विनय मोहन बने थे नेपाल में। और कनाडा में कौन बने थे? कनाडा में बने थे अजय बिसारिया। उसके अलावा जावेद अशरफ बने थे फ्रांस के राजदूत, फ्रांस में भारत के राजदूत। तो ये ध्यान रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन थे अभी एम्बेसडर से रिलेटेड। अब ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एम्बेसडर यानी राजदूत और हाई कमिश्नर उच्चायुक्त। कई देशों में उच्चायुक्त नियुक्त होते हैं और कई देशों में एम्बेसडर नियुक्त होते हैं। तो ये कैसे हैं? तो जो देश कभी ना कभी अंग्रेजों के गुलाम हुए हैं, यानी कि जो कॉमनवेल्थ कंट्री है, जो कॉमनवेल्थ कंट्री यानी राष्ट्रमंडल देश है, जो देश कभी ना कभी अंग्रेजों के गुलाम रहे थे यानी इंग्लैंड के गुलाम रहे थे, तो उनमें तो हाई कमिश्नर यानी उच्चायुक्त नियुक्त किए जाते हैं, और जो कभी इंग्लैंड के गुलाम नहीं रहे हैं उनमें राजदूत नियुक्त किए जाते हैं। ये ध्यान रखना है, इतना सा अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रवासन आयोग की स्थापना की घोषणा किस राज्य सरकार ने की है? तो ये की है अभी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। ऑप्शन ए करेक्ट है। तो अभी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने प्रवासन आयोग की स्थापना की घोषणा की है।
अब ये क्या है? प्रवासन आयोग। तो इसमें क्या होगा, अभी जो अलग अलग राज्य से हैं जो प्रवासी मजदूर उत्तर प्रदेश में आए हैं तो उनको काम दिया जाएगा इससे। और अगर अदर स्टेट को अगर मजदूरों की आवश्यकता है तो प्रवासन आयोग से अनुमति लेनी पड़ेगी उनको, ये ध्यान रखना है। जैसे उत्तर प्रदेश के जो मजदूर हैं अगर उन उनको मतलब जो अदर स्टेट के जो अदर स्टेट है उसको उन मजदूरों की नीड है, आवश्यकता है, तो उसे ये प्रवासन आयोग की अनुमति लेनी पड़ेगी। अब ये उत्तर प्रदेश ने की प्रवासन आयोग की स्थापना की घोषणा, तो मैप में देखते हैं यूपी को। ये रहा मैप में उत्तर प्रदेश, कैपिटल है लखनऊ, और लखनऊ किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे। चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। अब आंध्र प्रदेश इससे उत्तर प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। Dudhwa national park very important है, तो ये कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। उसके अलावा पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। और उसके अलावा चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। तो दोनों इंपॉर्टेंट है। चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये उत्तर प्रदेश में, पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये भी उत्तर प्रदेश में, और दुधवा नेशनल पार्क। तो ये तीनों याद रखना इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश से कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शाही लीची और आम की लॉजिस्ट लॉजिस्टिक और डोर स्टेप डिलीवरी के लिए किस राज्य सरकार ने भारतीय डाक के साथ समझौता किया है? तो ये क्या है? बिहार गवर्नमेंट ने। तो अभी बिहार गवर्नमेंट ने जो मुजफ्फरपुर की जो अपने मुजफ्फर कहाँ मुजफ्फरपुर कहाँ पे? बिहार में। तो बिहार में जो शाही लीची और आम की जो लॉजिस्टिक के लिए और डोर स्टेप डिलीवरी के लिए भारतीय डाक के साथ समझौता किया है। और अभी बिहार गवर्नमेंट ने जो कोरोना वायरस से जो मरने वाले लोग हैं उनके परिवारों को चार लाख रुपए देने की घोषणा की थी। उसके अलावा ऑक्सीजन पाइपलाइन प्रणाली की स्थापना भी करेगा बिहार। अब यह शाही लीची और जो आम के लॉजिस्टिक है इसको 2018 में जीआई टैग भी मिला था, ये ध्यान रखना है। और अभी इसी के लिए भारतीय डाक के साथ समझौता किया है बिहार का जो बागवानी विभाग है, ध्यान रखना है। बिहार की जो शाही लीची है उसको 2018 में जीआई टैग मिला था, इन दोनों को आम की लॉजिस्टिक और शाही लीची को। उसके अलावा महाराष्ट्र के क्षेत्र में पाया जाता है, महाराष्ट्र में अल्फांसो आम, उसको भी 2018 में जीआई टैग मिला था, ये ध्यान रखना है। उसके अलावा कड़कनाथ मुर्गा था, ये मध्य प्रदेश का था, उसको भी जीआई टैग मिला था। और सबसे पहले जीआई टैग मिला था 2004 में दार्जिलिंग चाय को, दार्जिलिंग टी को सबसे पहले जीआई टैग मिला था। और अभी रिसेंटली बहुत सारे जीआई टैग मिले हैं, जिसमें गोरखपुर के जो यूपी में आता है गोरखपुर, गोरखपुर के टेराकोटा को मिला था अभी जीआई टैग, ये ध्यान रखना है।
उसके अलावा काले चावल को मिला था, मणिपुर के काले चावल को, ये ध्यान रखना है। और सोराई कोवर पेंटिंग ये कहाँ की थी? झार झारखंड की। उसके अलावा तंजावुर नेती वर्क्स, तो ये एक तमिलनाडु की थी तंजावुर नेती वर्क्स। उसके अलावा अरम्बूर वुड नकाशी, इन दोनों को जीआई टैग मिला था, तो ये कहाँ की थी? तमिलनाडु की। उसके अलावा तेलिया रुमाल, ये तेलंगाना का था, इसको भी जीआई टैग मिला था। और कश्मीरी केसर को भी जीआई टैग मिला था अभी, तो ये ध्यान रखना है। रिसेंटली कुछ जीआई टैग मिले थे। इसके अलावा तमिलनाडु की किदलाई मिठाई को भी जीआई टैग मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो बात करें बिहार की, तो मैप में देखते हैं बिहार को। ये रहा मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल है पटना, चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार और गवर्नर है फागू चौहान। अब बिहार से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाल्मीकि नेशनल पार्क ये कहाँ पे है? बिहार में। उसके अलावा राजगीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भी बिहार में है। और बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो ये कई बार पूछा गया है, कोसी नदी को। उसके अलावा जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट ये कहाँ पे है? बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने उत्तराखंड में चंबा सुरंग का उद्घाटन किया है? तो ये किया है एमएसएमई मंत्री और सड़क परिवहन मंत्री है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री है नितिन गडकरी। इन्होंने अभी उत्तराखंड में चंबा सुरंग का उद्घाटन किया है और यह चारधाम परियोजना के तहत बनाई गई है यह चंबा सुरंग। उत्तराखंड के जो नेशनल हाईवे एनएच 94 में ऋषिकेश धरासू रोड पर है यह चंबा सुरंग, और इसी पर यह 440 मीटर लंबी सुरंग बनाई गई है। और इस सुरंग किसने बनाया है सुरंग को? बीआरओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इस सुरंग को बनाया है और इसका उद्घाटन किया है नितिन गडकरी ने, एमएसएमई मंत्री और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री है नितिन गडकरी। उस तो बीआरओ ने इस सड़क को बनाया है, सड़क सुरंग को, चंबा सुरंग को, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। और अभी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली डेपोरजी ब्रिज का भी उद्घाटन किया था अभी अरुणाचल प्रदेश में। अब यह उत्तराखंड में किया है इसका उद्घाटन, तो उत्तराखंड को देखते हैं पहले मैप में। ये रहा मैप में उत्तराखंड, कैपिटल है देहरादून, चीफ मिनिस्टर है त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। अब उत्तराखंड के कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क भी बताते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं। उत्तराखंड में जिम कार्बेट नेशनल पार्क और इसका पुराना नाम है हेली नेशनल पार्क। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ये ध्यान रखना है। इसकी स्थापना हुई थी 1935 में। उसके अलावा जिम कार्बेट नेशनल पार्क के बीचों बीच एक नदी बहती है, रामगंगा नदी, और इसका पुराना नाम पूछ लिया जाता है तो हेली नेशनल पार्क है और ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। उसके अलावा राजाजी नेशनल पार्क ये भी इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में। उसके अलावा नंदा देवी नेशनल पार्क ये भी उत्तराखंड में, गंगोत्री नेशनल पार्क ये भी उत्तराखंड में। उसके अलावा फूलों की घाटी ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में। और शांत घाटी है केरल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वरिष्ठ नागरिकों के लिए प्रधानमंत्री वय वंदना योजना शुरू की है? तो ये की है एलआईसी ने, यानी life insurance corporation of India ने भी प्रधानमंत्री वय वंदना योजना शुरू की है। तो ये वरिष्ठ नागरिकों के लिए शुरू की है एलआईसी ने। Life insurance corporation of India ने प्रधानमंत्री वय वंदना योजना शुरू की है वरिष्ठ नागरिकों के लिए। अब ये एलआईसी ने की है तो एलआईसी इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म है life insurance corporation of India. इसकी स्थापना हुई थी 1956 में, 1 सितंबर 1956 में। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके अध्यक्ष हैं एलआईसी के M R Kumar. Next question है, ये भी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में कोरोना के मरीजों पर डब्ल्यू एच ओ ने किस बीमारी की दवा पर रोक लगा दी है? तो ये लगाई है मलेरिया की दवा पे। तो मलेरिया की दवा का नाम याद रखना है, मलेरिया की दवा का नाम है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन ये मलेरिया की दवा है, तो इस पर अब रोक लगा दी है। अभी कोरोना के मरीजों पर इसका परीक्षण किया जा रहा था, तो अभी इसका परीक्षण बहुत ज़्यादा किया जा रहा था, इसका बहुत ज़्यादा यूज हो रहा था, इस वजह से डब्ल्यू एच ओ ने अब कोरोना के मरीजों पर इस बीमारी की जो दवा है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन इसकी इस पर रोक लगा दी है डब्ल्यू एच ओ ने, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी ये रोक लगाई है। तो डब्ल्यू एच ओ के बारे में बताते हैं। फुल फॉर्म है world health organisation. W H O की स्थापना हुई थी 1948 में, 7 अप्रैल 1948। हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में और इसके महानिदेशक है डब्ल्यू एच ओ के Tedros Adhanom Ghebreyesus. Next question है, हाल ही में सेना कमांडरों का सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में। तो अभी नई दिल्ली में सेना कमांडरों का सम्मेलन शुरू हो गया है। एक्चुअली यह अप्रैल में होना था, लेकिन अभी कोरोना वायरस की वजह से यह दो चरणों में आयोजित होगा। इसका पहला चरण अभी शुरू हो गया है 27 मई से 29 मई तक। इसके बाद इसका दूसरा चरण जून के अंतिम सप्ताह में होगा। तो सेना कमांडरों का भी सम्मेलन शुरू हो गया है नई दिल्ली में। बात करें भारतीय सेना की, तो भारतीय सेना के भी प्रमुख है मनोज मुकुंद नरवणे और ये अट्ठाईसवें सेना प्रमुख है भारतीय सेना के। अभी भारतीय जो सेना है इसका स्थापना दिवस मनाया गया था 15 जनवरी को और बहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया था 15 जनवरी को भारतीय सेना का, ध्यान रखना है 15 जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने राम किंकर बेज की 115वीं जयंती के उपलक्ष्य में ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजन किया है? तो ये क्या है एनजीएमई, एनजीएमए यानी national gallery of modern art. तो इसी ने अभी राम किंकर बेज की बेज की 115वीं जयंती इसके उपलक्ष्य में एक ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजित किया है राम किंकर बेज। तो इनको पद्मश्री अवार्ड, सॉरी इसको पद्मश्री पद्म भूषण अवार्ड मिला था, पद्म भूषण अवार्ड मिला था इनको 1970 में। ये ध्यान रखना है, कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला था 1970 में। और जो ये ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजन हुआ है इनकी 115वीं जयंती पर, तो इसकी थीम याद रखना है, इसकी थीम है Ram Kinkar Baij journey through silent transformation and expression. क्या है इसकी theme? Ram Kinkar Baij journey through silent transformation and expression. तो ध्यान रखना है। और इसका आयोजन किया है एनजीए में, यानी national gallery of modern art, और इसके महानिदेशक है एनजीएमए के अद्वैत चरण गढ़नायक। यह था आज के करंट अफेयर का वीडियो। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर है। हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? तो ये दिया था मिजोरम के मंत्रिमंडल ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया था। तो ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर था ये, जिसका बहुत सारे स्टूडेंट ने करेक्ट आंसर बताया है कमेंट बॉक्स में, तो ऐसे ही बताएं। अब आज का क्वेश्चन है, हाल ही में प्रतिष्ठित इन्वेंटर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे मिला है? तो इसका करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो इसका आंसर आपको जरूर पता होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर और लाइक, लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि डेली करंट अफेयर आप तक पहुंच सके डेली मॉर्निंग में। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप बिना झिझक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं या अपनी प्रॉब्लम इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू शेयर कर सकते हैं। तो thanks for watching this video, thanks all friends.